मौगंज जिला निर्मान परिशद ने लगाई चोपाल जन प्रतनिधियों को लिया निशाने पर मौगंज अंचल के विकास की मांग अब मौगंज के लोगों के लिए क्षेदर की असमिता और सम्मान का विशह बन चुकी है जिसे पूरा करवाने के लिए प्रदेश शासन के मुखिया से लेकर क्राम बंचायत के जन प्रतनिधियों तक बात रखने का प्रयास अनवरत रूप से किया जा रहा है अभी तक देखा गया है कि मुख्यमंत्री सहित शासन के मंत्रियों की भूमिका केवल आश्वासन देने तक ही है साथ ही अंचल के विधान सभा प्रतनिधियों की भूमिका भी संदिक्ध है देखा जा रहा है कि अंचल की जनता की मांग को जन प्रतिनिधी विधान सभा के पटल पर भी नहीं रख रहे हैं जिसके करण मौगंच जिले की मांग को जो समर्थन विधान सभा में मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा जिला निर्माण परिशद द्वारा ग्राम शुकुल गवा में आयोजित चौपाल में बोलते हुए परिशद अध्यक्ष संतोष मिश्रा ने कहा कि मौगंच अनुभाग के प्रतनिधी मात्र प्रदर्शन और दिखावे की राजनीती करते हुए छेतर की समस्याओं और जिला निर्माण की मांग को अपनी राजनेतिक आपिक्षाओं तक ही सिमित कर रहे हैं जिसके कारण जन अभियान के संघर्ष और प्रयास को दस वर्षों से भी ज्यादा का समय लग गया है इस दवर्फ ह्रच़ ले का दाखनां थे जिला नार नहु बर्णेव को अईने बुझा पुझा ऑन्टाप बादा हुखा। युम्हेर नहां में अचाओ।